बच्चों, हम कोशिका चक्र और कोशिका विभाजन की बात कर रहे हैं। पिछले वाले हिस्से में हमने कोशिका चक्र के इंटरफेज की बात की थी, अंतरा अवस्था की बात की थी। आज हम एम फेज की बात करेंगे। जैसे कि हमने पीछे वाले हिस्से में देखा था कि कोशिका चक्र के दो हिस्से होते हैं, एक इंटरफेज होता है और एक एम फेज होता है। इंटरफेज जो है वो प्रिपरेटरी फेज है और इस इंटरफेज की फिर, फिर उप अवस्थाएँ हैं, जैसे कि जी वन है, एस है और जी टू है। ये प्रिपरेटरी फेज में कोशिका जो है वो कोशिका विभाजन के लिए जो है वो पूर्व तैयारी करती है। जैसे कि हमने देखा भी था कि कोशिका के अंदर में जो केंद्रक है उसमें जो डीएनए है उसका दुगुनीकरण होता है सिंथेटिक फेज में, उसके जो और ऑर्गेनेल्स हैं और जो अणु हैं उनका निर्माण होता है। अब जब ये पूरी तरीके से ये तैयार हो जाती है विभाजन के लिए, तो इसके बाद जी टू के बाद यानी ग्रोथ फेज टू के बाद एम फेज आती है, यानी कि माइटोटिक फेज आती है। अब जीवों में कोशिकाओं की प्रकृति के आधार पर ये जो विभाजन है वो तीन प्रकार का होता है। जैसे पहला जो है असूत्री विभाजन है, जिसे एमाइटोटिक डिवीजन भी कहते हैं। दूसरा है समसूत्री यानी माइटोसिस CELL DIVISION कहते हैं, और तीसरा जो है अर्धसूत्री है, या इसे मियोटिक CELL DIVISION या इसे रिडक्शन CELL DIVISION भी कहते हैं। तो चलिए अब पहले हम असूत्री विभाजन की बात करते हैं, यानी एमाइटोसिस CELL DIVISION किस तरीके से होता है उसकी बात करते हैं। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि ये जो डिवीज़न है वो किन-किन ऑर्गेनिज्म में पाया जाता है। तो जैसे आप ये देख रहे हो, आ, कुछ मोनेरन्स हैं यानी बैक्टीरिया है, प्रोटोजोन्स हैं यानी अमीबा पैरामीशियम यूग्लिना है, आ, कुछ एल्गी यानी शैवाल जैसे क्लेमाइडोमोनास है, इनमें जो है इस तरीके का डिवीज़न पाया जाता है और सामान्यतः इसको बाइनरी फिशन भी कहते हैं। बाइनरी फिशन जो है आपने अमीबा में आ, पहले की क्लासेस में पढ़ा भी होगा, लेकिन फिर भी आज हम इसको फिर से देखते हैं कि ये डिवीज़न जो है किस तरीके से होता है, क्योंकि हम अभी जो है कोशिका विभाजन की बात कर रहे हैं। तो दरअसल ये जो कोशिका जो विभाजन है, जो असूत्री विभाजन है, जिसमें सूत्रों का विभाजन यानी कहना चाहिए कि सूत्र माने कि गुणसूत्र का विभाजन जो है वो होता है। असल में इसमें होता क्या है, इसमें सबसे पहले जो है कोशिका का आकार आयतन बड़ा होता है और फिर इसमें केंद्रक जो है, आप ये जैसे पिक्चर में भी देख रहे हो, केंद्रक जो है वो डम्बल शेप का होता है, यानी वो लंबा होता जाता है। और फिर एक स्थान पर ऐसा आता है कि ये जो केंद्रक है वो दो भागों में बढ़ जाता है। इसके बाद जब ये केंद्रक दो भागों में बढ़ गया, इसके बाद जो इसका कोशिका द्रव्य है उसके बीच में जो है वो खांच बनने लगती है, आप जैसे देख रहे हो, और खांच धीरे-धीरे गहरी होती जाती है और इस तरीके से ये दो कोशिकाएं बन जाती हैं, दो डॉटर सेल्स बन जाती हैं। तो इसमें यदि देखा जाए तो सबसे पहले कि इसमें स्पिंडल फाइबर्स नहीं बनते हैं, और स्पिंडल फाइबर्स की बात हम आगे करेंगे कि माइटोसिस और मियोसिस डिवीजन में जो बनते हैं वो इसमें नहीं बनते हैं। और इसको जो है रेमेक ने सबसे पहले देखा था, इसको डायरेक्ट डिवीज़न भी कहते हैं। तो ये हो गया पहले प्रकार का CELL DIVISION, असूत्री विभाजन। अब दूसरा हम देखेंगे समसूत्री विभाजन यानी mitosis cell division. Mitosis cell division को जो है एम फेज कहते हैं और इसको माइटोटिक CELL DIVISION भी कहते हैं और इसको पीरियड ऑफ CELL DIVISION भी कहते हैं। अब इसमें जो है वो CELL CYCLE का सबसे कम समय लगता है, जो कि 5 से 10% है, आप जैसे देख रहे हो। और आप याद करेंगे पिछले वाले हिस्से में भी हमने बात की थी कि एम फेज में सबसे कम समय लगता है। अगर हम ह्यूमन बीइंग की बात करें तो वो जो समय है केवल 1 घंटा है। जैसे पूरा CELL CYCLE जो है वो 24 घंटे में पूरा होता है, यानी सेल जो है डिवाइड होने में उसको कितना समय लगता है, 24 घंटे लगते हैं। तो 23 घंटे जो है वो उसकी प्रिपरेटरी फेज में लगता है, यानी इंटरफेज में लगता है, और केवल 1 घंटा लगता है कि वो कोशिका विभाजित हो जाती है। तो ये समसूत्री विभाजन में यानी एम फेज में जो है वो सबसे कम समय लगता है। और अब इसके इतिहास की बात करें तो सबसे पहले जो है इसको वॉल्टर फ्लेमिंग ने यानी कि डब्ल्यू फ्लेमिंग ने इसको एक रेप्टाइल यानी सरीसृप जिसको ट्राइट्यूरस मैक्युलस कहते हैं उसमें सबसे पहले देखा था, और उसमें उपस्थित सूत्रों के आधार पर उन्होंने इसका नाम माइटोसिस रखा था। माइटोस का मतलब होता है थ्रेड। और उन्होंने ये भी देखा था कि उसमें जो सूत्र है यानी जो धागे हैं पूरी लंबाई में दो भागों में विभाजित हो जाते हैं और दो जो सेल यानी जो दो कोशिकाएं बट रही हैं उनमें ये बराबर भागों में विभाजित हो जाते हैं। तो उस आधार पर उन्होंने इसका नाम जो है वो माइटोसिस रखा था। जैसे कि हमने पहले भी बात की थी कि जो कोशिका विभाजन है वो जीवों के वृद्धि के लिए भी आवश्यक है, और कहीं पर हमने देखा कि प्रजनन का भी तरीका यही है। जैसे अभी हमने असूत्री विभाजन की बात की थी, अमीबा पैरामीशियम या युगलिना कह लें या बैक्टीरिया कह लें या क्लेमाइडोमोनास की बात कर लें, जिसमें असूत्री विभाजन हो रहा है, तो इनमें जो है वो प्रजनन का तरीका हो रहा है।
लेकिन और जीवों में क्या होता है, यानी मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म में क्या हो रहा है, ये कोशिका, ये जो विभाजन है वो जीवों की वृद्धि और विकास के लिए आवश्यक है। तो इसमें हम समसूत्री विभाजन में हम बात करेंगे कि ये किस तरीके से वृद्धि और विकास में ये आवश्यक होता है। अब इस एम फेज में यानी कि माइटोसिस CELL DIVISION में जो है दो उप अवस्थाएँ हैं, जैसे आप ये देख रहे हो, एक कैरियोकाइनेसिस है और दूसरा है साइटोकाइनेसिस। तो कैरियोकाइनेसिस जो है, कैरियन, कैरियन का मतलब होता है न्यूक्लियस यानी केंद्रक, और काइनेसिस का मतलब होता है डिवीजन यानी विभाजन। तो सीधा इसके नाम में यदि हम गौर करें तो कैरियोकाइनेसिस का मतलब है कि केंद्रक का विभाजन। तो आप जो है बायोलॉजी के स्टूडेंट हो तो इसकी जो शब्दावलियां हैं, इनमें जो नाम है इसके आधार पर भी आप इसको बहुत बेहतर तरीके से समझ सकते हैं और आगे इसकी व्याख्या कर सकते हैं। तो पहला हुआ ये कैरियोकाइनेसिस और दूसरा जो है वो साइटोकाइनेसिस है। तो साइटॉन का भी मतलब क्या होता है, कोशिका द्रव्य। अब इसमें क्या होगा, काइनेसिस का मतलब हमें पहले ही पता है कि डिवीजन, विभाजन होता है। तो साइटोकाइनेसिस का मतलब है कि कोशिका द्रव्य का विभाजन होगा। तो इसमें सबसे पहले जो है कैरियोकाइनेसिस होगा यानी कि केंद्रक का विभाजन होगा, और इसके बाद जो है साइटोकाइनेसिस होगा यानी कि साइटोप्लाज्म का विभाजन होगा, कोशिका बॉडी का यानी सेल बॉडी का विभाजन होगा, और फिर कोशिका जो है वो दो भागों में यानी दो डॉटर सेल्स में बट जाएँगी। तो इस तरीके से ये दो इसके, अ, उप अवस्थाएँ हैं। अब हम पहले हम केंद्रक के विभाजन की बात करेंगे यानी कैरियोकाइनेसिस की बात करेंगे। तो कैरियोकाइनेसिस में यानी केंद्रक के विभाजन में जो है वो चार उप अवस्थाएँ आ रही हैं। वो कौन-कौन सी हैं? पहली है पूर्वावस्था जिसको प्रोफेज भी कहते हैं, दूसरी है मध्यावस्था जिसको मेटाफेज भी कहते हैं, और तीसरी है पश्चावस्था जो एनाफेज कहलाती है, और चौथी है अंत्यावस्था जिसको कि टीलोफेज कहते हैं। अब इन चारों अवस्थाओं में किस तरीके से केंद्रक का विभाजन होगा उसको हम ध्यान से देखेंगे। तो यदि हम पहले बात करें यानी पहला वाला जो, अ, अवस्था है वो प्रोफेज है यानी पूर्वावस्था है। इसमें क्या-क्या परिवर्तन आता है इसको हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि इस पूर्वावस्था में जो है कि, अ, जो केंद्रक के विभाजन की जो अवस्था है वो दरअसल यहीं से ही शुरुआत होती है, और इस अवस्था में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस जो है वो डिसअपियर हो जाते हैं, और ये दोनों प्रक्रियाएँ किस तरीके से होती हैं इसको हम देखते हैं। तो सबसे पहले जो है कि जो लंबे पतले क्रोमोसोम यानी लंबे पतले जो धागे हैं, अभी वो क्रोमोसोम नहीं कहलाते हैं, वो सूत्रनुमा जो हैं वो क्रोमेटिन नेटवर्क कहलाते हैं। तो ये क्रोमेटिन नेटवर्क जो है वो छोटे और मोटे होते हैं, मोटे होते जाते हैं। फिर क्या होता है कि इनमें जो है छोटे और मोटे होकर, कंडेंस होकर यानी कि संघनित होकर ये क्रोमोसोम का निर्माण करते हैं, यानी गुणसूत्र को बनाते हैं। अब प्रत्येक गुणसूत्र में देखा जाए तो दो सूत्र हैं जो आपस में क्या है, लिपटे हुए हैं, और इनको जो है अब ये क्रोमेटिड्स कहते हैं, यानी जो दो सूत्र हैं उनको क्रोमेटिड कहते हैं। और जो बीच में आप जो देख रहे हो ये सेंट्रोमियर होता है। इस सेंट्रोमियर से जो है दोनों क्रोमेटिड जो है आपस में जुड़े रहते हैं। इस प्रोफेज के लेट स्टेज तक यानी जब ये आ, ये अवस्था जब आखिरी होने वाली होती है, इसमें जो है फिर वो न्यूक्लियोलस जो और जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, न्यूक्लियस के चारों ओर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो है वो डिसअपियर होने लगती है। इसके बाद इसमें जो है सेंट्रियोल जो है, आपको याद होगा केवल एनिमल सेल में ही ये सेंट्रियोल पाया जाता है। तो सेंट्रियोल जो है वो दोनों पोल्स की ओर, आप जैसे ये देख रहे हो दोनों पोल्स की ओर ये चले जाते हैं और फिर इन सेंट्रियोल से जो है वो स्पिंडल फाइबर्स निकलने लगते हैं। तो इस तरीके से ये आ, कुछ मार्क्ड कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो इस प्रोफेज अवस्था में होते हैं। तो प्रोफेज के बाद अब मेटाफेज आती है। मेटा का मतलब होता है बिटवीन, बिटवीन आप समझते हो बीच। तो मेटाफेज में आप इस शब्द से भी समझ सकते हो कि गुणसूत्र जो है वो मध्य तल पर यानी मध्य स्थल पर आ जाते हैं, जो इस फेज की जो है वो मुख्य विशेषता है। तो जैसे हमने बात की कि प्रोफेज में जो है वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस जो है डिसअपियर होने लगती है, लेकिन इस फेज के आने तक जो है ये टोटली डिसअपियर्ड हो जाती है, जैसे आप ये इस पिक्चर में भी देख रहे हैं। और क्रोमोसोम जो है यानी गुणसूत्र जो है वो कोशिका के मध्य तल पर उस उस तरफ गति करने लगते हैं, यानी उस ओर बढ़ने लगते हैं। अब सेंट्रियोल से जैसे हमने बात की थी कि स्पिंडल फाइबर्स निकलने लगते हैं। अब ये क्रोमोसोम जो है मध्य तल पर जब ये एकत्र होने लगते हैं, इस तरह से व्यवस्थित होते हैं कि स्पिंडल फाइबर्स के जो फाइबर्स हैं वो इनके सेंट्रोमियर से अटैच होते हैं, तो वो सेंट्रोमियर से जुड़े रहते हैं। और इनके जो क्रोमेटिड्स हैं यानी जो क्रोमोसोम के जो क्रोमेटिड्स हैं वो मध्य सतह की ओर झुके हुए रहते हैं, जैसे आप ये पिक्चर में भी देख रहे हो। तो ऊपर वाले हिस्सों को जो है वो पोल्स कहते हैं यानी ध्रुव कहते हैं। आप जैसे देख रहे हो ये जो स्पिंडल फाइबर्स के हैं दो सेंट्रियोल आप देख रहे हो, ऊपर वाले जो है एक पोल ऊपर का और एक नीचे का पोल, और इसके जो बीच वाला है वो मध्यतल यानी इक्वेटर प्लेन कहलाता है। तो इस इक्वेटर प्लेन पर जो है वो गुणसूत्र आकर इस तरीके से व्यवस्थित होते हैं कि इनका सेंट्रोमियर जो है वो स्पिंडल फाइबर से अटैच रहता है यानी जुड़ा रहता है, और इनके जो क्रोमेटिड्स हैं वो मध्य तल की ओर झुके रहते हैं। तो जो इसकी ये विशेषता है। अब ये क्रोमेटिड्स जो हैं अपोजिट पोल की ओर ये झुके हुए रहते हैं। ये हो गई मध्यावस्था की बात। अब मध्यावस्था के बाद जो है नेक्स्ट फेज जो है वो एना फेज है। एना का मतलब होता है आफ्टर या अप, यानी इसके बाद की अवस्था में क्या होगा। तो इसमें जो है मुख्य जो बात है वो आपको याद करने के लिए है कि इसमें जो है गुणसूत्र जो है ध्रुवों की ओर पहुंच जाते हैं, यानी पोल्स की ओर ये एकत्र हो जाते हैं, जो इसकी विशेषता है। क्योंकि आपको कभी-कभी इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं कि पर्टिकुलर एक फेज़ दे दी जाती है और उसकी विशेषता क्या है वो आपसे वो सवाल इस तरीके के किए जाते हैं। तो ये आपको ध्यान देना है कि हर एक फेज़ का एक स्पेसिफिक कैरेक्टर्स है। तो जैसे हमने मेटाफेज की बात की वो बीच में आ जाते हैं, और एनाफेज में क्या होगा, गुणसूत्र जो है वो ध्रुवों तक, ध्रुवों पर पहुंच जाएंगे। तो इसमें एक्चुअली होता क्या है कि सेंट्रोमियर से जो जुड़े हुए स्पिंडल फाइबर्स हैं, आप जैसे देख रहे हो स्पिंडल फाइबर्स में जो है वो छोटे और मोटे होने लग, मतलब छोटे होने लगते हैं आकार में। तो जैसे वो खिंचाते हैं तो अब जो सेंट्रोमियर से जुड़े हुए हैं तो सेंट्रोमियर में क्या पड़ता है, दबाव पड़ता है, खिंचाव पड़ता है। तो सेंट्रोमियर में जैसे ही खिंचाव पड़ता है तो ये सेंट्रोमियर जो है वो दो भागों में बढ़ जाता है। हम कैसे देख रहे हैं इसको, गुणसूत्र जो है, गुणसूत्र में बीच में सेंट्रोमियर है, सेंट्रोमियर से स्पिंडल फाइबर्स, फाइबर्स जुड़े हुए हैं, तंतु जुड़े हुए हैं। तो तंतु क्या हो रहे हैं, खिंचा रहे हैं। खिंचाने से क्या होगा कि सेंट्रोमियर जो है वो दो भागों में बढ़ जाएगा। अब ये जो है इसके सिस्टर क्रोमेटिड जो हैं वो अलग हो गए। तो जिस तरीके से ये अलग होते हैं और फिर क्या करते हैं, जैसे खिंचाव ऊपर बढ़ने लगता है, ये जो गुणसूत्र है वो ध्रुवों की ओर गति करने लगते हैं। तो इस तरीके से ये धीरे-धीरे अपने ध्रुवों की ओर पहुंच जाते हैं। आप देख रहे हो ये इस एनिमेशन में देख रहे हो ये नीचे की तरफ जा रहे हैं और ये ऊपर की तरफ जा रहे हैं। तो इस तरीके से ये ध्रुवों पर पहुंच जाते हैं और फिर धीरे-धीरे जो है स्पिंडल फाइबर्स जो हैं वो समाप्त होने लगते हैं, यानी ख़त्म होने लगते हैं। और फिर जब ये गति कर रहे हैं तब ये देखेंगे आपकी अलग-अलग शेप साइज के दिखाई दे रहे हैं। कहीं पर ये एल या यू या वी या जे या आई आकार के ये दिखाई दे रहे हैं। तो इस तरीके से ये गुणसूत्र जो है कहाँ पर इकट्ठे हो गए, ध्रुवों पर जाकर जो है ये एकत्र हो जाते हैं। अब हम एनाफेज के बाद नेक्स्ट फेज यानी टीलोफेज की बात करेंगे। टीलो का मतलब होता है एंड, यानी ये अंतिम अवस्था है, अंतिम फेज है। तो इसमें क्या होता है, जैसे हमने एनाफेज में बात की गुणसूत्रों पर, गुणसूत्र जो है वो ध्रुवों पर पहुंच गए, स्पिंडल फाइबर्स पूर्णतया जो है वो लुप्त हो जाते हैं। अब इस फेज में मुख्यतः जो है गुणसूत्र के चारों तरफ जो है वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन यानी केंद्र झिल्ली जो है उसका निर्माण होने लगता है और फिर इसके अंदर में न्यूक्लियोलस का भी निर्माण हो जाता है, जो इस फेज की मुख्य विशेषता है। यानी कि गुणसूत्र जो है ध्रुवों पर पहुंच गए, इनके चारों ओर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बन गई और न्यूक्लियोलस भी बन गया। तो इस तरीके से ये आ, एक कोशिका के अंदर आप देख रहे हो दो केंद्रक बन गए हैं और केंद्रक के चारों ओर क्या है, केंद्रक झिल्ली है और इसके अंदर जो आपको ये क्रोमोसोम दिखाई दे रहे हैं, अब फिर से इस अवस्था में आने पर क्रोमोसोम जो हमने पहले मेटाफेज में देखा था, जो छोटे और मोटे कंडेंस और स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहे थे, अब इस अवस्था में फिर से वापस डीएनए में जो प्रोटीन होता है उसका जल अपघटन होता है, जिसके कारण से वापस फिर ये तंतुनुमा या धागेनुमा संरचना में बदल जाते हैं और इनको फिर यहाँ पर जो है वो फिर से क्रोमेटिन नेटवर्क बना लेते हैं या क्रोमेटिन धागे जो है इनको कहते हैं। तो इस तरीके से इस अवस्था में यानी टीलोफेज में आप देख रहे हो एक कोशिका के अंदर दो केंद्रक बन गए, जो इसकी विशेषता है। अब इसके बाद क्या होता है कि केंद्रक का विभाजन हो गया, यानी केंद्रक दो केंद्रिका, दो केंद्रक बना लिया, दो न्यूक्लियाई बना लिया। अच्छा, और एक और महत्वपूर्ण बात ध्यान देने वाली क्या है कि इसमें जो क्रोमोसोम की नंबर की जो संख्या है, जैसे एक पेरेंट सेल में मान लो कि 46 क्रोमोसोम हैं, जैसे हम लोग ह्यूमन बीइंग में हमारी कोशिका में एक कोशिका में 46 क्रोमोसोम होते हैं, तो जब ये डिवाइड हो रही है यानी जब दो केंद्रक बन रहे हैं तो दोनों केंद्रक में गुणसूत्रों की संख्या जो है वो समान होगी, अपने पेरेंट सेल के समान होगी। तो जब ये केंद्रक का विभाजन हो गया, इसके बाद जो है दूसरा यानी कि साइटोप्लाज्म का विभाजन आता है, यानी कि कोशिका द्रव्य का विभाजन आएगा, ताकि ये कोशिका जो है पूरी तरीके से दो भागों में बढ़ जाए। तो उसको अब हम देखेंगे साइटोकाइनेसिस किस तरीके से होगा। तो ये एनिमल सेल और प्लांट सेल में जो है वो अलग-अलग मेथड से होता है। इसको भी समझने की ज़रूरत है कि ये दो मेथड जो है वो क्या-क्या हैं।
तो जैसे कि यदि हम एनिमल सेल में बात करें, ये एनिमल सेल में हम एक एग्जांपल लेके बात करते हैं कि किस तरीके से इसमें ये विभाजन हो रहा है। तो जब ये केंद्रक का विभाजन हो जाता है तो साइटोकाइनेसिस यानी साइटोप्लाज्म के विभाजन में क्या होता है, चूँकि इसके चारों ओर क्या होती है, प्लाज्मा झिल्ली होती है। आप जानते हो कोशिका झिल्ली जो है वो लचीली होती है, तो लचीली होने के कारण इनके बीच से एक खांच बनना यानी खांच फरो बनना चालू होती है, जैसे आप ये देख रहे हो, और इसको जो है क्लीवेज मेथड कहते हैं। तो ये जो खांच है धीरे धीरे क्या होती है, गहरी होती जाती है और गहरी होती जाती है, और फिर जब ये पूरी हो जाती है तो फिर कोशिका जो है वो दो भागों में बढ़ जाती है, दो डॉटर सेल्स में बढ़ गई, दोनों में केंद्रक हैं। आप जैसे कि देख रहे हो तो ये एनिमल सेल में इस तरीके से होता है। लेकिन प्लांट्स में किस तरीके से होता है, क्योंकि प्लांट्स में आप जानते हो क्या होती है, सेल वॉल होती है। जो सेल वॉल जो है वो मोटी, थिक, रिजिड और डेड पार्टिकल्स की बनी होती है। तो इसमें खांच के जरिए जो है विभाजन होना जो है वो इम्पॉसिबल है, मतलब इस इस तरीके से इसमें नहीं हो सकता। तो अब इसमें किस तरीके से होगा, तो इसमें हम देखते हैं तो बीच में इनके यानी जो कोशिका आ, में जब दो केंद्रक बन गए तो इनके बीच में एक जो है आ, सेल प्लेट यानी कोशिका पट्ट का निर्माण होना शुरू हो जाता है। ये कोशिका पट्ट बीच से चालू होता है और धीरे-धीरे वो परिधि की ओर बढ़ता है। जैसे जैसे परिधि की ओर बढ़ता है किनारों तक पहुंचता है और तब फिर ये एक कोशिका से जो है वो दो कोशिकाएं बन जाती हैं। दरअसल इस सेल प्लेट का निर्माण जो है वो गोल्जी बॉडी के वेसाइकल्स और एंडोप्लाज्मिक की जो कुछ झिल्लियां हैं उनके जरिए ये सेल प्लेट का निर्माण होना शुरू हो जाता है। इस तरीके से ओवरऑल यदि हम देखें तो पहले क्या होगा, केंद्रक का विभाजन होगा, इसके बाद फिर साइटोप्लाज्म का विभाजन होगा यानी कोशिका की जो बॉडी है, सेल बॉडी, सेल बॉडी है उसका विभाजन होगा। और इस तरीके से एक कोशिका दो डॉटर सेल्स यानी दो पुत्री कोशिकाएं बनाती हैं। और यहाँ एक और महत्वपूर्ण बात ध्यान देने की है, इसमें जो है क्रोमोसोम की जो संख्या है वो क्या रहेगी, अपने पेरेंट सेल के बराबर होगी। बच्चों अब हम समसूत्री विभाजन की विशेषता को जानेंगे और फिर इसके महत्व को भी जानना जरूरी है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये जो विभाजन है यानी समसूत्री विभाजन जो है वो सोमेटिक सेल्स में होता है, यानी कायिक कोशिकाओं में होता है और जिसे दैहिक कोशिकाएं भी कहते हैं। अभी आपको ये भी जानना जरूरी है कि ये दैहिक कोशिकाएं या सोमेटिक सेल्स किसे कहते हैं। तो हमारे शरीर में जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हैं यानी जनन अंगों को यदि छोड़ दिया जाए तो उसके अलावा बाकी जो भी हमारे शरीर के अंग हैं और जिन जो कोशिकाओं से मिलकर बने हुए हैं वो सोमेटिक सेल्स हैं। तो इन सोमेटिक सेल्स में ये समसूत्री विभाजन होता है, यानी माइटोसिस CELL DIVISION होता है। केवल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को यानी टेस्टिस ओवरी छोड़ दिया जाए तो उनको छोड़कर। अब फिर इसकी एक और विशेषता देखते हैं कि ये इसमें जो है पेरेंट और मदर सेल जो है वो दो इक्वल डॉटर सेल्स में यानी कि पुत्री कोशिकाओं में विभाजन होता है। तीसरी बात देखें तो इसमें जो है जो पेरेंट सेल में जितने क्रोमोसोम नंबर थे तो डॉटर सेल्स में भी क्रोमोसोम नंबर की जो है वो संख्या बराबर होगी। और नेक्स्ट यदि हम इसको देखें तो इसमें जो अनुवांशिक समानता है, यानी चूँकि एक, एक जो कोशिका है उसी के ही गुणसूत्र विभाजित होकर दो डॉटर सेल्स में बढ़ रहे हैं, तो उनमें जो अनुवांशिक जो विशिष्टता है यानी जो जेनेटिकली जो कंपोजिशन है, यानी जो जिस तरीके से गुणसूत्र जो जीन से जो बने हुए हैं वो आइडेंटिकली यानी जेनेटिकली क्या होंगे, वो समान होंगे। तो ये अनुवांशिक रूप से अपने हूबहू अपने पेरेंट सेल के बराबर होती है। फिर इसमें जो है जेनेटिक जीन एक्सचेंज जो है यानी क्रॉसिंग ओवर जो है वो नहीं होता है। क्रॉसिंग ओवर एक महत्वपूर्ण प्रक्रिया है जो कि मियोसिस CELL DIVISION में होती है, जिसको हम लोग मियोसिस CELL DIVISION में देखेंगे। इसके बाद ये जो विभाजन है ऊतक वृद्धि और शारीरिक वृद्धि के लिए सहायक होता है। जैसे हमने पहले वाले हिस्से में हमने कुछ एग्जाम्पल्स के जरिए भी बात की थी कि जैसे एक आपने बीज बोया है तो वो धीरे-धीरे क्या हो रहा है, बड़ा हो रहा है और एक छोटा सा बीज जो है वृक्ष का रूप ले लेता है। ऐसे ही एक छोटा बच्चा जब पैदा होता है, आप देखते हो धीरे-धीरे वो क्या हो रहा है, बड़ा हो रहा है, उसके आकार, आकृति, आयतन में क्या हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है और वृद्धि हो रही है। तो ये जो है वो किसके कारण संभव है, केवल समसूत्री विभाजन के कारण। सम यानी कि, अ, उनमें जो कोशिकाएँ बनेंगी यानी विभाजित होंगी, उनमें गुणसूत्रों की संख्या समान होगी। ये हमें यहाँ ध्यान देखना है, देना है। इसके बाद ये घाव भरने में सहायता करता है। जैसे हमने ये भी बात की थी कि जब चोट लग जाती है, चाकू लग गया या गिर गए या एक्सीडेंट हो गया, कुछ भी, आ, आप इस चीज़ को समझ सकते हैं कि घाव भरने में सहायता करता है। यानी जो चोट लग गई है उसमें जो, उसकी जो पूर्ति करनी है, क्षतिपूर्ति जो करनी है, वो इस विभाजन के जरिए ही हो सकती है। और फिर अनुवांशिक शुद्धता जो है इसके जरिए वो बनी रहती है। जैसे हमने देखा था कुछ जीवों में ये जो है प्रजनन का तरीका भी है। तो ये हमने विशिष्टता की बात की। अब हम इसके महत्व की बात करते हैं कि क्या इसका कितना महत्व है हमारी लाइफ में, हमारे जीवन में। तो चूँकि जीवों के शरीर का निर्माण जो है वो वृद्धि जो है और विकास जो है वो केवल किसके द्वारा संभव है? समसूत्री विभाजन के द्वारा संभव है। तो इस नज़रिए से देखें तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है CELL DIVISION यानी माइटोसिस CELL DIVISION जो सजीवों में होती है। और फिर निम्न श्रेणी के जीव एल्गी, बैक्टीरिया हैं, कुछ प्रोटोजोन्स हैं, कुछ फंग, फंगस हैं, उनमें ये प्रजनन इन्हीं के ज़रिए होता है। यानी आप जानते हैं कि प्रजनन जो है जीवों का एक लक्षण है, कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है। तो ये फीचर्स जो है वो कुछ जीवों में इसी समसूत्री विभाजन के ज़रिए हो रहा है। और फिर चूँकि इसमें अनुवांशिक विशिष्टता बनी रहती है, क्योंकि जो डॉटर सेल्स होती हैं वो आइडेंटिकल ट्विंस होती हैं, वो अपने पेरेंट के हूबहू रहती हैं, तो अनुवांशिक विशिष्टता को बनाए रखने में ये सहायक होता है। फिर और हम इसमें देखें तो ये गुणसूत्रों की संख्या के संतुलन में भी सहायक है। जैसे हमने बात की थी कि गुणसूत्रों की संख्या जो है वो डॉटर सेल्स में वो समान होगी, तो इस तरीके से ये इसमें सहायक होता है। और फिर केंद्रक कोशिका द्रव्य संतुलन में भी ये बनाए रखता है। अब ये बात करते हैं कि घाव जब हो रहा है तो मृत कोशिकाएँ हैं, उनका रिप्लेसमेंट जो है यानी उनका, उनकी जगह जो है नई कोशिकाएँ लेंगी, पर वो नई कोशिकाएँ बनेंगी कैसे? तो इस समसूत्री विभाजन के ज़रिए ही नई कोशिकाएँ बनती हैं। और फिर कुछ ऐसी कोशिकाएँ भी हैं जिनका एक निश्चित समय अंतराल होता है, जैसे कि आरबीसी है, आप जानते हो आरबीसी का जो जीवन काल है वो 120 दिन का होता है और डब्ल्यूबीसी का जो है वो 13 से 20 दिन का होता है। तो इनका भी स्थान लेने के लिए यानी नई कोशिकाएँ जो हैं वो इसी समसूत्री विभाजन के ज़रिए ही नई कोशिकाएँ जो हैं वो बनती रहती हैं। फिर एक और बात हम करते हैं कि आपने कैंसर का नाम सुना होगा, तो कैंसर में भी एक्चुअली जो हो रहा है यानी आपने देखा होगा कि गांठ बन जाती है या सुना होगा कैंसर में गांठ बन जाती है, तो वो गांठ जो है वो क्या है? वो समसूत्री विभाजन का ही प्रतिफलन है, यानी वहाँ की कोशिकाएँ जो है अनियंत्रित ढंग से क्या करती हैं, विभाजन करती हैं। जैसे अभी हम ये देख रहे हैं कि ये जो डिवीज़न हो रहा है यानी समसूत्री विभाजन जो हो रहा है एक कंट्रोल्ड वे में होता है। जैसे अभी हमने बात की कि घाव भरने में भी सहायक है, तो मान लो आपके हाथ में चोट लग गई है तो आपके में जो, जो नई कोशिकाओं का जो प्रतिस्थापन होगा यानी मृत कोशिकाओं की जगह नई कोशिकाएँ बनेंगी समसूत्री विभाजन के जरिए, तो उसका एक कंट्रोल्ड वे में ही विभाजन होगा। आपने कभी भी ऐसा नहीं देखा होगा कि मान लो आपको यहाँ चोट लगी तो इसके ऊपर में भी आउटग्रोथ आ जाए या फिर इसके ऊपर भी सेल का निर्माण हो जाए, कोशिका का विभाजन हो, तो एक कंट्रोल्ड वे में होता है। लेकिन जब ये कंट्रोल ख़त्म हो जाता है, यानी कि ये जब अनियंत्रित ढंग से ये विभाजन करने लगती हैं, तब ये गांठ बन जाती है और फिर ये कैंसर जो बीमारी है वो इसी के ज़रिए ही होती है। तो इस तरीके से बच्चों हमने समसूत्री विभाजन किस तरीके से होता है उसको देखा, इसके विशिष्टताओं को देखा और इसके महत्व को देखा।